जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, नौ ग्रहों के में सूर्य के बाद सबसे महत्वपूर्ण स्थान बृहस्पति का आता है और बृहस्पति मनुष्य के जीवन में सुसंस्कारों का विकास करते हैं। सभी शुभ कार्य बृहस्पति की साक्षी में किए जाते हैं, क्योंकि ये देवताओं के गुरु हैं और किसी भी व्यक्ति को आध्यात्मिक मार्ग पर चलाने के लिए बृहस्पति का शुभ होना बड़ा ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इसीलिए नवग्रहों में बृहस्पति को सबसे अधिक महत्वपूर्ण ग्रह माना गया है। जन्म कुंडली में बृहस्पति का शुभ स्थिति में होना बहुत ज़रूरी है। बृहस्पति की स्थिति यदि कुंडली में खराब है तो जातक का जीवन असंतुलित हो जाता है, जीवन में उसका कोई उद्देश्य नहीं रहता और वह बिना मार्गदर्शन के यहाँ वहाँ भटकता रहता है। बृहस्पति गुरु के कमज़ोर होने पर व्यक्ति के नैतिक मूल्य और संस्कार दूषित होते हैं और अचानक से आचरण भी खराब हो जाता है। जिन लोगों की जन्म कुंडली में बृहस्पति शुभ प्रभाव देता है, वो व्यक्ति विद्वान होते हैं, ज्ञानी होते हैं, दूसरों का सम्मान करते हैं, उनकी वाणी में मधुरता होती है और अपने अच्छे व्यवहार के दम पर हर किसी को अपनी तरफ आकर्षित कर लेते हैं। दोस्तों, गुरु पूर्णिमा का पर्व है 16 जुलाई को और इस गुरु पूर्णिमा के पर्व पर आप बृहस्पति देव को प्रसन्न कर सकते हैं, जिससे आप अपनी कुंडली में बैठे बृहस्पति को शुभ बना सकते हैं और अपने लिए कई तरह के लाभ पा सकते हैं। तो इस गुरु पूर्णिमा के दिन आप बृहस्पति के कुछ उपाय ज़रूर करें। बृहस्पति को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय हैं। आप गुरुवार का दिन जो होता है वो बृहस्पति का दिन होता है, इसीलिए इस दिन कई लोग व्रत उपवास भी रखते हैं, उपाय भी करते हैं। लेकिन जो सबसे उत्तम दिन है वो है गुरु पूर्णिमा का दिन। 16 जुलाई गुरु पूर्णिमा है। आषाढ़ पूर्णिमा यानी गुरु पूर्णिमा के दिन बृहस्पति को प्रसन्न करने के लिए उनके उपाय करेंगे तो आपको निश्चित तौर पर कृपा मिलेगी। तो आप क्या करें, आप गुरुवार के दिन व्रत रखें और इस दिन नमक का सेवन ना करें। मंदिर में चने की दाल का आप भेंट करें तो बहुत ही शुभ ये रहेगा। और गुरुवार के दिन आप एक कार्य करें, गुरुवार के दिन गाय को पके हुए केले खिलाएं और गुरु पूर्णिमा के दिन पीले रंग के आप वस्त्र पहने तो बहुत अच्छा होगा। घर के पिछले हिस्से में एक केले का पेड़ लगा सकते हैं और प्रातः उसमें पानी भी जल जरूर डालें। बृहस्पति देव के मंत्रों का जप करें, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें जिससे बृहस्पति देव प्रसन्न होते हैं। घर के बुजुर्गों का हमेशा सम्मान करें जिससे बृहस्पति देव अत्यंत प्रसन्न होते हैं। किसी बगीचे में आप एक फलदार वृक्ष लगाएं, अगर आप अपने घर में लगाएं तो भी, और नहीं तो आप कहीं बाहर बगीचे में आप जाकर लगा सकते हैं। सोने का कोई आभूषण धारण करें जिससे बृहस्पति देव जरूर प्रसन्न होते हैं। और खास गुरु पूर्णिमा के दिन आपको क्या करना है, आप गुरु पूर्णिमा के दिन से शुरू करके लगातार 41 दिन तक सूर्य को हल्दी मिला हुआ जल अर्पित करें, आपके जीवन में धीरे धीरे तरक्की होनी शुरू हो जाएगी।
गुरु पूर्णिमा के दिन स्नान करके पीले वस्त्र धारण करें और बरगद की जड़ तोड़ें, गंगा जल से धोएँ और हल्दी के साथ पूजन करके एक पीले कपड़े में बांधकर अपने पास रखें, अपनी तिजोरी में रखें, अपने गले में रखें। इससे आर्थिक संकट दूर होता है। तो गुरु पूर्णिमा के दिन आप एक कार्य और कर सकते हैं। एक सोने का चोको टुकड़ा आप खरीद सकते हैं, बहुत छोटा आप खरीद सकते हैं और उसका हल्दी से पूजन करके हमेशा अपने पास रखें, अपनी तिजोरी में रखें, अपने गले में रखें, जिससे लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसने लगती है। तो गुरु पूर्णिमा के दिन इन कार्यों में से किसी को भी आप करके देख सकते हैं, आपको असर होना ज़रूर दिखाई देगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।